Welcome दोस्तों, मैं यहाँ पे धीरज CENTUM ACADEMY की तरफ से आपका स्वागत करता हूँ। आज का वीडियो जो है Angular Impulse के बारे में होने वाला है। ये एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों जो कि इग्नोर हो जाता है जब हम rbd चैप्टर कर रहे होते हैं, और ये हम बाद में फाइंड आउट करते हैं दोस्तों जब कुछ ऐसे सवाल जो कि conservation of linear momentum, angularmomentum, torque equation किसी से भी नहीं होते हैं, हमको Angular Impulse कॉन्सेप्ट की जरूरत पड़ती है। तो आज हम इस ऐसे कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे जो आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग को बहुत सिंप्लीफाई कर देगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं। अब जब आप Angular Impulse के बारे में बात कर रहे हैं तो ये impulse वर्ड जो है ये आपने मल्टीपल बार सुना होगा लॉज ऑफ मोशन चैप्टर और वर्क बाय एनर्जी चैप्टर में, राइट। Impulse वर्ड तो आपको फैमिलियर लग रही रहा होगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पे कोरिलेशन एक सिंपल सा रखा हूँ लीनियर Impulse और Angular Impulse में, ताकि हमको चीजें फटाफट समझ में आ जाएँ। तो जिस तरह से दोस्तों linear impulse change in linear momentum होता है, उसी तरह से angular impulse change in angularmomentum होगा। ऑलराइट, लीनियर Impulse दोस्तों हम सिंबल जे से रिप्रेजेंट करते हैं। ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है जो कि इंटीग्रल एफ डी टी होती है, and that is change in the linear momentum. उसी तरह से angular impulse integral of tau dt होती है जो कि चेंज इन angularmomentum के बराबर होती है। ऑलराइट, और कुछ चीजें और हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि अगर आप कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम लगाते हैं दोस्तों, तब आपको ये चीज ध्यान देनी पड़ती है कि एक्सटर्नल फोर्स ना लगे, राइट। तो यहाँ पर इस तरह का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। उसी तरह से जब आप कंजर्वेशन ऑफ angularmomentum लगाते हैं तब आपको ये ध्यान देना पड़ता है कि कोई एक्सटर्नल टॉर्क ना लग रहा हो। तो यहाँ पर Angular Impulse इक्वेशन में भी इस तरह का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन दोस्तों जब आप लीनियर मोमेंटम या angularmomentum की जो इक्वेशन है कंजर्व, जब आप कंजर्व करते हैं लीनियर मोमेंटम और angularmomentum को, तब आप एक से ज्यादा बॉडी के बारे में बात कर रहे होते हैं। जैसे कि एक ऑब्जेक्ट का लीनियर मोमेंटम प्लस दूसरे ऑब्जेक्ट का linear momentum before the collision is equal to sum of the linear momentums of both the objects after the collision. तो उसी तरह से हम लोग angularmomentum के बारे में भी कंजर्व करते हैं। तो बिफोर द कोलिजन जो भी angularmomentum है सिस्टम का, वो आफ्टर द कोलिजन से हम इक्वेट कर देते हैं। तो इन दोनों थ्योरम्स में हम लोग एक से ज्यादा बॉडी का एक साथ इक्वेशन लिखते हैं, लेकिन जब आप impulse इक्वेशन लिखते हैं दोस्तों तो आप सिर्फ और सिर्फ एक ऑब्जेक्ट की इक्वेशन लिखते हैं एट अ टाइम। उस ऑब्जेक्ट में जो लीनियर impulse है वो उस ऑब्जेक्ट के चेंज इन मोमेंटम के बराबर होगा। सिमिलरली उस ऑब्जेक्ट में जो Angular Impulse है वो उस ऑब्जेक्ट के चेंज इन angularmomentum के बराबर होगा। ऑलराइट, अब दोस्तों एक चीज शायद आपको परेशान कर रही होगी कि भाई ये सब तो ठीक है, इक्वेशन भी बढ़िया है, लेकिन ये इंटीग्रल हम निकालेंगे कैसे? इंटीग्रल एफ डी टी और इंटीग्रल टाउ डी टी हम कैसे निकालेंगे? तो दोस्तों इसका समाधान ये है कि जब आप इक्वेशन लिखेंगे, डेफिनेटली जब impulse लग रहा होगा तो कोई ना कोई impulse लगा ही रहा होगा। तो ये जो impulse इक्वेशन है दोस्तों, ये आप एक से ज्यादा बॉडी के बारे में लिखेंगे एक एक करके, और ये इंटीग्रल टर्म दो तीन इक्वेशन में एक साथ आएगा, और जब आप उन दो तीन इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, इस इंटीग्रल टर्म को you can get rid of. For example, मान लीजिए कि आपके पास एक इक्वेशन इस तरह से आती है, इंटीग्रल एफ डी टी आपके पास मान लीजिए आती है फाइव, ऑलराइट, और दूसरा इक्वेशन मैं एक रैंडम एग्जांपल ले रहा हूं यहां पे, सेकंड इक्वेशन मान लीजिए six minus integral f d t is equal to some something, some constant letter से ए। तो आप फर्स्ट इक्वेशन से integral f d t second equation में सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं और आपको वैल्यू ऑफ ए यहाँ पे मिल जाएगी। तो इसी तरह से हम लोग रिलाय करते हैं कि एक से ज्यादा इक्वेशन में ये इंटीग्रल टर्म आएगा और हम इस इंटीग्रल टर्म को जो है एलिमिनेट कर देंगे। ओके, तो ये तो हो गई दोस्तों how to get rid of this integral term. और last but not the least, आखिरी बात यह है दोस्तों कि जब हम लीनियर impulse की इक्वेशन लिखते हैं वो हम किसी भी डायरेक्शन में लिख सकते हैं। ऑलराइट, यूजुअली हम लोग उस डायरेक्शन में लिखेंगे जिस डायरेक्शन के बारे में या तो हमें बहुत सारी चीजें पता हैं या तो हमें उस डायरेक्शन के बारे में चीजें निकालनी है, राइट। और इसको लिखेंगे तो ये equation, writing this equation is most comfortable about the centre of mass axis. और आप इस इक्वेशन को फिक्स्ड एक्सिस के अबाउट भी लिख सकते हैं, वो भी ठीक ठाक कंफर्टिंग रहता है। तो याद रखिए आप, Angular Impulse हमेशा फिक्स एक्सिस या सेंटर ऑफ मास एक्सिस के अबाउट लिखिए तो हम लोग उसको इजीली डील कर सकते हैं। ऑलराइट, तो दोस्तों ये तो हो गई सारी थ्योरी।
ऑलराइट, तो थ्योरी जानना तो एक बात होती है, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व करना तो कंप्लीटली डिफरेंट बात होती ही है। राइट, तो इसीलिए दोस्तों आफ्टर डिस्कसिंग दिस थ्योरी हम लोग यहाँ पर कपल ऑफ क्वेश्चंस, एक दो सवाल लगाने की कोशिश करते हैं और हम जानेंगे किस तरह से हम इस कॉन्सेप्ट को मल्टीपल तरीके से यूज कर सकते हैं। ऑलराइट, तो चलिए दोस्तों, चलिए दोस्तों, तो हमने जो अभी तक पढ़ा है इसको हम अप्लाई करके देखते हैं। ऑलराइट, तो ये रहा आपके सामने पहला सवाल। तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा सिचुएशन समझा देता हूं। तो ये आपके पास दो प्लेटफॉर्म्स हैं, ओके, ये दो प्लेटफॉर्म फिक्स्ड है अपनी जगह और ये सरफेस स्मूथ है और ये सरफेस भी दोस्तों स्मूथ है। ऑलराइट, अब आप बीच में देख रहे होंगे एक सिलेंडर लगा हुआ है। ऑलराइट, ये सिलेंडर अपने एक्सिस के अबाउट, किस तरह की एक्सिस है दोस्तों? हॉरिजॉन्टल एक्सिस है जो आपके स्क्रीन के अंदर जा रही है। ऑलराइट, तो इसके about this cylinder is free to rotate. Okay, और स्मॉल एम और सिलेंडर के बीच में फ्रिक्शन है। और चीजें जो दी हुई हैं दोस्तों वो ये है कि ये जो स्मॉल एम है जब इस प्लेटफॉर्म से इस दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाता है, प्लेटफॉर्म नंबर वन से टू में जाता है, तो इसकी वेलोसिटी u से v चेंज हो जाती है और हमको निकालना है angular velocity of the cylinder. तो आई होप आपको सवाल बिल्कुल समझ में आ गया होगा। ऑलराइट, तो चलिए देखते हैं इस सवाल को हम किस तरह सॉल्व करेंगे। अब यहां पर आप देख रहे होंगे कि कुछ इंटरैक्शन हो रहा है स्मॉल एम और सिलेंडर के बीच में। अब इंटरैक्शन होता है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में क्या आता है? हमारे दिमाग में आता है कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। अब यहां पर हम लीनियर मोमेंटम कंजर्व नहीं कर सकते हैं। क्या रीजन है इसका दोस्तों? इसका रीजन है कि भाई जो एक्सिस है सिलेंडर की वो एक एक्सटर्नल फोर्स जनरेट करेगी जब ये स्मॉल एम सिलेंडर से इंटरेक्ट कर रहा होगा। तो इसलिए जो है हम स्मॉल एम और कैपिटल एम का लीनियर मोमेंटम कंजर्व नहीं कर सकते हैं। अब लीनियर मोमेंटम कंजर्व हो नहीं सकता है। क्या एनर्जी कंजर्व हो सकती है? आप पाएंगे कि यहां पर एनर्जी भी कंजर्व नहीं होगी क्योंकि स्मॉल एम और कैपिटल एम के बीच में दोस्तों स्लाइडिंग हो रही है, तो कुछ ना कुछ एनर्जी जो है हीट में कन्वर्ट हो गई होगी। तो ना तो हम लीनियर मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं, ना हम एनर्जी का जो है कंजर्व कर सकते हैं। ऑलराइट, अब बाकी बचा क्या? बाकी बचा आपके पास angularmomentum कंजर्वेशन। क्या हम वो कंजर्व कर सकते हैं?
अब आप देखेंगे कि यहाँ पे ये जो एक्सिस है, ये एक्सिस एक एक्सटर्नल फोर्स जनरेट कर रही है और वो एक्सटर्नल फोर्स इस एक्सिस के अबाउट ही पास होगी। ऑलराइट, और जब ये स्मॉल एम इससे इंटरैक्ट कर रहा होगा, स्मॉल एम सिलेंडर से इंटरैक्ट कर रहा होगा दोस्तों, तो इन दोनों के आपस में एक फ्रिक्शनल फोर्स भी होगा, साथ ही साथ ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट कर रहा होगा। तो यहां पर आपको हल्का सा अंदाजा हो रहा होगा कि हम एक्सिस के अबाउट angularmomentum कंजर्व करने की सोच सकते हैं। ओके, लेकिन यहां पे हम लोग इस सवाल को Angular Impulse से ट्राई करेंगे सॉल्व करने का। ऑलराइट, तो आप पाएंगे कि Angular Impulse से जब आप ट्राई करेंगे सॉल्व करने का तो आप सॉल्यूशन के बहुत कंट्रोल में रहेंगे और आपको कॉन्फिडेंस भी हाई रहेगा आपको प्रॉब्लम सॉल्व करते समय, क्योंकि जब आप कोई थ्योरम डायरेक्टली यूज करते हैं, जैसे आप conservation of angular momentum use करेंगे, तो हमेशा ये डाउट आपके मन में बना रहेगा कि क्या मेरी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं। हालांकि जब आप Angular Impulse लिखते हैं तो आपके पास ऐसे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती है कि ये होगा तभी हम यूज कर सकते हैं। तो इसलिए Angular Impulse यूज करते समय हम लोग का कॉन्फिडेंस ज्यादा हाई रहता है। तो चलिए इसको ध्यान में रखते हुए सबसे पहले हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं स्मॉल एम का। ये स्मॉल एम है दोस्तों, ऑलराइट। ये स्मॉल एम जब कैपिटल एम से इंटरैक्ट कर रहा होगा तो एक फ्रिक्शनल फोर्स जनरेट करेगा। मान लीजिए उस फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू है स्मॉल एफ, एक ग्रेविटी फोर्स भी होगा ही एम जी, और एक नॉर्मल फोर्स जनरेट कर रहा होगा एन। ऑलराइट, तो वर्टिकली तो दोस्तों कुछ चेंज हो नहीं रहा है, तो नॉर्मल रिएक्शन यहां पर मेरा एम जी के बराबर ही होगा। जो भी चेंज हो रहा है हॉरिजॉन्टली। तो मैं यहां पर एक लीनियर Impulse की इक्वेशन लिखने जा रहा हूं, तो हम लोग ध्यान से इसको देखेंगे एकदम। लीनियर Impulse की इक्वेशन क्या कहती है दोस्तों? Integral F D T is equal to change in the linear momentum, final linear momentum minus initial linear momentum. Okay, जब आप ये इक्वेशन लिख रहे होंगे आप ये चीज बहुत ध्यान रखिएगा कि आप यहां पर वेक्टर्स के बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों, फोर्स भी वेक्टर है और लीनियर मोमेंटम भी वेक्टर है, तो आपको साइंस का टेक केयर करना पड़ेगा। जैसे कि इस सिचुएशन में मैंने मान लिया है कि फॉरवर्ड डायरेक्शन पॉजिटिव है, तो जब आप Impulse के बारे में बात कर रहे हैं इस प्रॉब्लम में, तो F जो है माइनस एफ आप लिखेंगे, तो minus of integral small F D T, ये आपका हो जाएगा फाइनल लीनियर मोमेंटम जो कि स्मॉल एम इंटू we है, minus initial linear momentum जो कि अगेन पॉजिटिव डायरेक्शन में है, तो minus of m into u. ये मेरी फर्स्ट इक्वेशन है दोस्तों। ओके, अब यहां पर ये टर्म आके बैठ गया है integral of F D T. अब मुझे F as a function of time तो दिया नहीं हुआ है, तो इसके लिए मुझे देखना पड़ेगा कि क्या मेरे पास कोई और इक्वेशन है जिसमें ये integral F D T term आएगा। उसका जवाब दोस्तों बिल्कुल हाँ है। क्यों? क्योंकि जब भी कोई फोर्स लगेगा उसका एक रिएक्शन तो डेवलप होगा ही। तो ये स्मॉल एफ कौन लगा रहा है? सिलेंडर लगा रहा है। तो सिलेंडर का जब आप फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो उसमें भी ये स्मॉल एफ लग रहा होगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं सिलेंडर को हम कैसे यहां पर डील करेंगे। सिलेंडर पे अपोजिट डायरेक्शन में एक रिएक्शन डेवलप होगा स्मॉल एफ। ओके, ये सिलेंडर का मास m है और रेडियस r है, और ये रहा इसका एंगुलर वेलोसिटी, आप मान लीजिए ओमेगा। ओके, अब दोस्तों प्रॉब्लम यहां पर ये है कि मेरी जो एक्सिस है सिलेंडर की, वो एक्सिस भी एक्सटर्नल फोर्स डेवलप कर रही होगी। ओके, जिसकी वजह से जब आप लीनियर Impulse की इक्वेशन लिखेंगे तो उसमें एक्सिस का जो फोर्स है, मान लीजिए सी एक्स डायरेक्शन है, तो ये सी एक्स भी आएगा एक्सिस का हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स। तो वो इक्वेशन मेरे लिए एक तरह से यूजलेस हो जाएगी, क्योंकि वो इक्वेशन मैं लिखूंगा और एक, एक और वेरिएबल आ जाएगा जो कि अनरिलेटेड है बाकी इक्वेशन से, तो मैं उससे बचूंगा। तो क्या मैं यहाँ पे कुछ और लिख सकता हूं लीनियर Impulse के अलावा? अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिएगा कि इस एक्सिस के अबाउट अगर मैं इस जितने भी फोर्स लग रहे हैं उनका अगर मैं टॉर्क निकालने की कोशिश करूं तो सिर्फ फ्रिक्शन का टॉर्क होगा दोस्तों। तो यहां पर हम जो है Angular Impulse का इक्वेशन लिखेंगे। क्या है Angular Impulse का equation? Torque dt is equal to final angular momentum minus initial angular momentum. Okay, यहां पर भी दोस्तों हमें डायरेक्शंस का टेक केयर करना पड़ेगा, और हम एंगुलर वेरिएबल्स का कैसे डायरेक्शन का टेक केयर करते हैं, बहुत सारे तरीके हैं दोस्तों। एक सबसे सिंपल तरीका होता है कि आप क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव मान लीजिए और जो दूसरा डायरेक्शन होगा वो नेगेटिव हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ओके, तो मैं मान लेता हूं कि ये जो टॉर्क है F का, उसका डायरेक्शन पॉजिटिव है।
सो एफ का टॉर्क क्या है? क्लॉकवाइज है। ऑलराइट, तो टॉर्क यहां पर दोस्तों परपेंडिकुलर डिस्टेंस एफ का आर है, तो R into F into D T, ये आएगा मेरा angular impulse left hand side. This is equal to final angularmomentum. मैं ये टॉर्क लिख रहा हूं अबाउट सेंटर ऑफ मास, तो मेरी impulse equation about centre of mass axis है दोस्तों। तो एल एफ हो जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो कि M R square by two है सिलेंडर का, into omega minus initial angularmomentum वो जो कि जीरो है। अब आर बाहर ले लीजिए इंटीग्रल के, क्यों? क्योंकि दोस्तों एफ डी टी हमको रिप्लेस करना है, है कि नहीं? M R square by two into omega, ये मेरी सेकंड इक्वेशन हो गई। अब आप देखेंगे फर्स्ट इक्वेशन से इंटीग्रल एफ डी टी की जो वैल्यू है वो आ जाएगी m times u minus v. अब आपको बस एक लास्ट स्टेप खुद से करना है, ये एफ डी टी की जो वैल्यू है यहाँ पे इसको सेकंड इक्वेशन के एफ डी टी की जगह आप रख दीजिए और आपको वैल्यू मिल जाएगी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा की। तो I hope आप समझ पा रहे होंगे किस तरह से हमने angularmomentum का कॉन्सेप्ट यहाँ पे बहुत ही आसानी से यूज करके फटाफट आंसर निकाल दिया है, राइट। तो अब हम एक और सवाल लगाते हैं, ओके, उसके बाद ये कॉन्सेप्ट आपका बहुत ही सॉलिड हो जाएगा रिजिड बॉडी की तरह। ऑलराइट, तो ये जो सवाल है दोस्तों ये मैं आपको बताते जाऊंगा और डायग्राम बनाते जाऊंगा, ओके। तो सिचुएशन यहाँ पे कुछ इस तरह से है कि एक स्फीयर है दोस्तों इस तरह। तो यहाँ पर ये स्फीयर दोस्तों बहुत छोटा सा है, साइज में ये काफी छोटा सा है, ओके। तो ये जब स्फीयर, ये स्फीयर मान लीजिए नीचे आ रहा है, ये about to touch the surface है, उस समय दोस्तों मुझे इसकी वेलोसिटी दी हुई है, इस तरह से है इसकी वेलोसिटी, ये वेलोसिटी u है, और दोस्तों इसकी जो एंगुलर वेलोसिटी है वो इस तरह से दी हुई है मेरे पास, मान लीजिए ओमेगा नॉट है, ओके। और आफ्टर द कोलिजन क्या होगा वो कुछ इस तरह से है, मान लीजिए ये कोलाइड करता है एक एंगल थीटा पे, ओके। आफ्टर द कोलिजन होता क्या है कि इस तरह से बाउंस कर रहा है।
पैराबोलिक पाथ में यहां पहुंचता है दोस्तों, और यहां पहुंचने के बाद क्या देखने को मिलता है कि ये वापस से आफ्टर द कोलिजन ये अपना पाथ रिट्रेस करता है। ओके, तो आपको निकालना है कि अगर, तो आपको निकालना है दोस्तों कि ये जो पाथ जब अगर ये रिट्रेस कर रहा है उस समय ये जो वेरिएबल है आपके u omega naught theta, ये किस तरह से एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। ओके, तो बेसिकली यहां पर मैं सिंपली आपसे ये जानने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों कि आप किस तरह से यहाँ पे Angular Impulse का प्रयोग करेंगे या लीनियर Impulse का यूज करेंगे। ऑलराइट, तो सबसे पहले तो because of the symmetry, because of symmetry of the problem, जब ये बॉल यहां हिट करेगी दोस्तों तो यहां पर भी इसकी वेलोसिटी u होनी चाहिए। ओके, और एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा नॉट ही होनी चाहिए। ओके, क्यों इस तरह से होना चाहिए? क्योंकि क्लियरली यहां पर कोई एनर्जी का लॉस तो हो ही नहीं रहा है। बार बार ये पाथ पे ये जो मास m है, स्फेरिकल मास m है, वो अपना पाथ रिपीट कर रहा है, तो इसलिए जो है इस तरह से सिचुएशन बनेगी। ओके, और यहां पर आप देख रहे होंगे कि इस लोकेशन पे, इस लोकेशन पे एंगुलर वेलोसिटी जो है आपकी जो है एंटी क्लॉकवाइज है, और यहां पे आप देखेंगे कि एंगुलर वेलोसिटी रिवर्स हो चुकी है। ओके, तो ये सब प्रॉब्लम की सिमेट्री के लिए जरूरत है, अदरवाइज ये इस तरह से नहीं होगा। ओके, तो मान लेते हैं कि ये आपका स्फेरिकल मास m है, ये कोलाइड करने वाला है, ठीक है। ये इस सरफेस से जब कोलाइड करेगा, इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में u है, तो वर्टिकल डायरेक्शन में क्या कंपोनेंट हो जाएगा दोस्तों? वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट अगर मैं लूं वेलोसिटी का, तो वर्टिकल डायरेक्शन वेलोसिटी का हो जाएगा u sine theta just before the collision, and horizontal component दोस्तों हो जाएगा u cos theta. Okay, अब मैं यहाँ पे वेलोसिटी रिप्रेजेंट कर रहा हूं व्हाइट कलर से, और येलो कलर से मान लीजिए मैं यहाँ पे फोर्स रिप्रेजेंट कर देता हूं। एक तो फोर्स यहाँ पे ग्रेविटी लगेगी, mg force, एक यहाँ पर नॉर्मल रिएक्शन लगेगा, ओके, और दूसरा फोर्स यहाँ पर दोस्तों फ्रिक्शन लगेगा। और जब यहाँ पे फ्रिक्शन लग रहा होगा दोस्तों, मान लेते हैं कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है, ओके, मैं यहाँ पे आपको आ, मतलब क्वेश्चन शुरू में ही क्लैरिटी के साथ नहीं आपको पूरा बता पाया हूं, क्योंकि मेरा फोकस यहाँ पर angularmomentum impulse और जो है लीनियर impulse, ये दो इक्वेशन लिखना है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये जब कोलाइड कर रहा है तो इस ऑब्जेक्ट पे, इस स्फीयर पे स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा या काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा इस पॉइंट पे जब ये हिट करेगा। दोस्तों आप देखेंगे कि इस पॉइंट की कुछ डेफिनेट वेलोसिटी है टेंजेंशियली और सरफेस रेस्ट पे है, तो काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा वहां पर, क्योंकि स्लाइडिंग हो रही है, इंस्टेंटेनियस स्लाइडिंग वहां पर हुई है। तो इस डायरेक्शन में जो फ्रिक्शन लगेगा वो काइनेटिक फ्रिक्शन यानी कि म्यू इंटू एन लगेगा दोस्तों। तो ये सब फोर्सेस लग रहे होंगे इसमें, ऑलराइट। तो अगर हम सिर्फ बॉल देखें तो वर्टिकल impulse लग रहा है और हॉरिजॉन्टल impulse लग रहा है दोस्तों। अगर मैं impulse इक्वेशन सिर्फ देखूं, impulse इक्वेशन मार्क कर देते हैं दोस्तों यहां पर y axis and x axis. Impulse equation अगर मैं y axis पे देखूं तो एक चीज आप हमेशा ध्यान रखिए, जब कोलिजन होता है और इस तरह का इंपैक्ट हो रहा है तो नॉर्मल रिएक्शन ग्रेविटी से काफी ज्यादा होता है, तो आप ग्रेविटी फोर्स को इग्नोर कर सकते हैं, ओके। तो जो सडन चेंज इन मोमेंटम होगा वो नॉर्मल रिएक्शन की वजह से होगा just before and after collision. तो ये सिर्फ हम इस impulse के बारे में बात करेंगे अगर हम just before and after collision के बारे में बात कर रहे हैं। तो मैंने अपवर्ड डायरेक्शन पॉजिटिव लेके रखा है, इसीलिए एनडीटी एक पॉजिटिव क्वांटिटी है। तो this is equal to momentum final. Final momentum क्या होगा? इमीडिएटली आफ्टर कोलिजन सब कुछ रिवर्स हो जाना चाहिए, तभी ये वापस इस तरफ आएगा after collision from the other side, okay. तो रिवर्स होने के लिए दोस्तों वेलोसिटी रिवर्स हो जाएगी इस तरह से, और एंगुलर वेलोसिटी जो एंटी क्लॉकवाइज थी अब हो जाएगी क्लॉकवाइज, ओके, सॉरी। तो ये मेरा लीनियर impulse है दोस्तों, इसको एंगुलर वेलोसिटी से कुछ लेना देना नहीं है, इसको बस लीनियर वेलोसिटी से मतलब है। तो लीनियर वेलोसिटी अपवर्ड डायरेक्शन में u sin theta नीचे की तरफ आ रही थी, अब वो ऊपर की तरफ सेम वेलोसिटी है। तो this is equal to mass times final velocity जो कि u sin theta minus m into नीचे की तरफ वेलोसिटी नेगेटिव है।
Final momentum minus initial momentum, so this is equal to two m u sine theta दोस्तों। ओके, और अगर आप हॉरिजॉन्टली देखेंगे तो आपके पास आएगा दोस्तों integral of mu N D T, ये आपके पास आएगा m into same logic के साथ अगर आप लगाएंगे two m u cos theta, ये आता है आपके पास। तो अब ये इन दोनों इक्वेशन से आप in fact N D T eliminate भी कर सकते हैं। ओके, अब दोस्तों है तो ये स्फीयर, तो ये रोटेट भी कर रहा है, तो यहां पर एक Angular Impulse लग रहा है दोस्तों। तो Angular Impulse लगने के लिए हमें यहाँ पे टॉर्क देखना पड़ेगा अबाउट सेंटर ऑफ मास। तो about the centre of mass angular impulse का जो इक्वेशन है, जो कि integral tau dt final angular momentum minus initial angular momentum होता है, वो हम कैसे लिखेंगे? Angular momentum change is equal to torque. Torque कितना है? Mu into normal reaction into r radius dt. Okay, this is equal to जो moment of inertia, angular momentum about the centre of mass क्या होता है? I centre of mass into omega, यही तो होता है angular momentum about the centre of mass, right? I C M solid sphere का हो गया two by five m r square, so that into omega, तो फाइनल ओमेगा है माइनस इनिशियल ओमेगा। ओके, तो मैं यहां पर म्यू और आर दोनों बाहर ले लेता हूं, तो इस तरह से मेरी इक्वेशन आएगी दोस्तों four m r square by five. तो आप देख रहे होंगे कि आपके पास तीन इक्वेशंस हैं। एक इक्वेशन में एक इक्वेशन में इंटीग्रल एनडीटी की वैल्यू है, एक इक्वेशन में integral NDT, same integral NDT is two m u cos theta by mu, और सेम एनडीटी जो है, यहाँ सॉरी मैंने ओमेगा नॉट छोड़ दिया था, सेम एनडीटी यहाँ पर four m r square omega naught by five mu r होगा। तो अगर इसको अपना पाथ रिट्रेस करना है दोस्तों, तो हम लोग लिखेंगे उसका कंडीशन होगा two m u sine theta should be equal to two m u cos theta by mu, and that should also be equal to four m r square omega naught by five mu r. तो ये तीनों इक्वल होंगे तब जाके ये सिचुएशन पॉसिबल है। ओके, तो I hope आप लोगों को Angular Impulse के बारे में काफी कुछ जानकारी मिल गई होगी। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कम से कम 10 से 15 सवाल खुद से लगाइए ताकि ये कॉन्सेप्ट आपका सॉलिड हो जाए। Okay, so thanks for watching video. This is Dheeraj from Centum Academy signing off. Bye for now.